हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? आपका स्वागत है AK E एंटरटेनमेंट पर। दोस्तों, आज हम भारत के 10 सबसे रहस्यमयी और डरावने स्थानों की बात करेंगे। दोस्तों 10 नंबर पर आता है गंगा का रहस्यमयी घाट, हावड़ा ब्रिज, कोलकाता। दुनिया की पवित्र नदियों में से गंगा एक है। भारतीय संस्कृति में इन्हें माँ मानकर भी पूजा जाता है, लेकिन कोलकाता में हावड़ा ब्रिज के पास गंगा घाट को लेकर अजीब सी जानकारियाँ मिलती हैं। यहाँ पर कई रहस्यमयी मौतें हो चुकी हैं। दोस्तों नौ नंबर पर आता है सैतीहाली का डूबता हुआ चर्च। चर्च जहाँ लोग जीसस से प्रार्थना करने के लिए जाते हैं, मगर एक ऐसा चर्च भी है जो अक्सर पानी में ही डूबा रहता है। यह चर्च अपने आप में किसी आश्चर्य से कम नहीं है। ये कई दिनों तक पानी में डूबा रहता है। बाद में पानी का स्तर कम होने पर यह ऊपर आ जाता है, लेकिन सूर्यास्त के बाद यह बहुत ही डरावना हो जाता है, जबकि इस चर्च के आसपास कोई होता भी नहीं है। दोस्तों आठ नंबर पर आता है कोडिनी, दक्षिणी भारत। यह जगह जुड़वा बच्चों के लिए जानी जाती है। यह भी भारत के सबसे रहस्यमयी स्थानों में से एक है। दोस्तों यहाँ पर अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कई वैज्ञानिक खोज कर चुके हैं, लेकिन कोई भी इस रहस्य को नहीं सुलझा पाया कि यहाँ पर ज़्यादातर जुड़वा बच्चे ही क्यों पैदा होते हैं। जानकारी के मुताबिक यहाँ 500 से ज़्यादा जुड़वा बच्चे हैं। दोस्तों सात नंबर पर आता है जटिंगा, असम। असम के आदिवासी इलाके जटिंगा में एक ऐसी घटना हुई जिसे सुनकर यकीन नहीं होता। यहाँ शाम को सूर्यास्त के वक्त सैकड़ों पक्षी उड़ते उड़ते आसमान से नीचे आ गिरे। कुछ लोग कहते हैं कि पक्षियों ने सामूहिक हत्या कर ली, कुछ का मानना है कि उन्हें मार गिराया गया, लेकिन सच्चाई जो भी हो, यहाँ आने वालों के लिए एक रहस्यमयी घटना ही है। दोस्तों छः नंबर पर आता है सांपों का गांव सेतपाल, महाराष्ट्र। दुनिया में जहां हर कोई सांप से डरता है, वहीं महाराष्ट्र का एक ऐसे भी गांव है जहां लोग सांपों के साथ रहते हैं। यहाँ एक जगह सेतपाल है जहां सांपों का राज चलता है। यहाँ बच्चा बच्चा सांप से खेलता है और सांप भी बच्चों के साथ उतने ही प्यार से रहते हैं। यहाँ रहने वाले लोगों को अपने घर में एक सांप रखना अनिवार्य है और यहाँ आज तक एक भी सांप के काटने का मामला सामने नहीं आया है। और दोस्तों पाँच नंबर पर आती है जमाली कमाली मस्जिद, दिल्ली। मान्यता है कि सूफी संत जमाली कमाली को यहाँ दफन किया गया था। यहाँ आने वाले पर्यटकों ने यहाँ पर कुछ असामान्य घटनाएँ देखी हैं। यहाँ पर सूर्यास्त के बाद आना खतरे से खाली नहीं है। दोस्तों चार नंबर पर आता है दमस बीच, गुजरात। लोग मौज मस्ती के लिए बीच पर जाते हैं और डूबते हुए सूरज की खूबसूरती को खूब निहारते हैं, मगर गुजरात का ये दमस बीच औरों से अलग है। यहाँ पर आने वाले पर्यटक बताते हैं कि उन्होंने यहाँ पर अलग प्रकार की आवाज़ें सुनी है। कुछ लोगों का ये भी कहना है कि उन्होंने यहाँ पर परछाइयों को भी देखा है। दोस्तों तीन नंबर पर आती है Khooni nadi, दिल्ली। दिल्ली के रोहिणी में बहने वाली है एक नहर जिसे लोग Khooni nadi के नाम से भी जानते हैं। इस नदी के आसपास कई लोगों के शव मिल चुके हैं। लोगों का ऐसा भी कहना है कि नदी के आसपास कई बार चीखने चिल्लाने की डरावनी आवाज़ें आती हैं। बहुत से लोग यहाँ आत्महत्या भी कर चुके हैं। लोगों में ऐसी धारणा बनी हुई है कि यह नदी अपनी ओर लोगों को खींचती है।
दोस्तों, इस Khooni nadi पर पूरी जानकारी के लिए आप मेरे चैनल पर इसकी पूरी वीडियो देख सकते हैं। इसका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। दोस्तों, दूसरे नंबर पर आता है Bhangarh किला, अलवर। जयपुर से पिचासी किलोमीटर की दूरी पर अलवर में यह किला स्थित है। इस किले को सिर्फ भारत का ही नहीं बल्कि एशिया की सबसे डरावनी जगहों में शामिल किया गया है। भूत प्रेतों पर शोध करने वाले कई शोधकर्ताओं ने Bhangarh के किले में नकारात्मक शक्तियों के होने का दावा किया है। भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण संस्थान ने इस किले में सूर्यास्त के बाद और सूर्योदय से पहले जाने पर रोक लगा रखी है। कहा जाता है कि रात में Bhangarh पर भूतों का साया रहता है। किले में चिल्लाने, रोने की आवाज़ और चूड़ियों के खनकने की आवाज़ आती है। दोस्तों, इस किले पर पूरी जानकारी के लिए आप मेरे चैनल पर जाकर इस किले पर बनी हुई पूरी वीडियो देख सकते हैं। इसका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। दोस्तों, एक नंबर पर आता है Kuldhara गांव, जैसलमेर। जैसलमेर जिले का गांव Kuldhara करीब 170 साल से वीरान पड़ा है। Kuldhara में कोई भी इंसान अकेले जाने की हिम्मत नहीं कर पाता है। बताया जाता है कि यहाँ के लोगों ने एक पापी दीवान से अपनी बेटी को बचाने के लिए इस जगह को रातों रात खाली कर दिया था। दिल्ली के पैरानॉर्मल एजेंसी द्वारा Kuldhara गांव में डिटेक्टरों और भूत बॉक्स में यहाँ के मृत लोगों की आवाज़ रिकॉर्ड की गई थी और उन्हें अपना नाम भी बताया था। यहाँ आने वाले पर्यटकों को यहाँ महिलाओं के चूड़ियों के खनकने की आवाज़ सुनाई देती है। Kuldhara गांव पर पूरी जानकारी के लिए आप मेरे चैनल पर इसकी पूरी वीडियो देख सकते हैं। इसका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। दोस्तों, ऐसी जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें।